हेलो, नमस्कार, जय हिंद। हम लोग बात करने वाले हैं ssc gd के स्कोर कार्ड के बारे में कि स्कोर कार्ड कब तक आ सकता है, क्या संभावना है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर भी कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो समय समय से आपको मिलती रहे। देखते हैं स्कोर कार्ड के बारे में। हम ऑफिशियल प्रकार से स्कोर कार्ड कब तक आ सकता है इसके बारे में आपको जानकारी देंगे, जो ssc gd भर्ती 2024 के संबंध में होगा। इससे पहले मैं आपको बता दूं, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर कोई बच्चा अगर इन्फोर्समेंट कांस्टेबल या प्रवर्तन सिपाही के लिए तैयारी करना चाहता है तो सुबह 11 बजे से क्लासेस चलती हैं और <clears throat> अन्य क्लासेज भी किसी भी प्रकार की जीएस से संबंधित किसी भी समस्या के लिए या जीएस के किसी भी टॉपिक का अध्ययन करने के लिए आप चैनल के प्लेलिस्ट, अलग-अलग प्रकार की प्लेलिस्ट बनी हुई है, उन प्लेलिस्ट पर जाएं और जो भी आपको जरूरत है उस जरूरत के अनुसार आप अपने स्टडी कर सकते हैं। तो आगे चलते हैं, आगे हम बात करते हैं इसके संदर्भ में, ssc gd के संदर्भ में, स्कोर कार्ड के संबंध में। देखिए, जो पिछला बार स्कोर कार्ड आया था, देखिए ssc gd की जो दो, 2023 वाली वैकेंसी थी वो उसका रिजल्ट 8 अप्रैल को घोषित किया गया था। 8 अप्रैल, लगभग 8 अप्रैल को उसका रिजल्ट घोषित किया गया था। स्कोर कार्ड में बहुत सारे लोगों को अंतर देखने को, सबसे पहले तो आंसर की तो आ गया है, अब revised answer key सबसे पहले आएगा। revised answer key, जिससे रिवाइज्ड answer key के माध्यम से आपको पता चलेगा कि आप जो भी आपका आंसर की है सही सही है या नहीं है, एक दो इधर उधर तो नहीं हुआ है। तो रिवाइज्ड के आंसर की आएगा। रिवाइज्ड के आंसर आ जाने के बाद आपको स्कोर कार्ड जारी कर दिया जाएगा, जिसमें नॉर्मलाइजेशन सम्मिलित होगा। नॉर्मलाइजेशन के आधार पर इधर उधर हो सकता है आपका नंबर, तो नॉर्मलाइजेशन के आधार पर आपका नंबर बढ़ सकता है, किसी का ज़्यादा बढ़ सकता है, किसी का कम बढ़ सकता है। तो नॉर्मलाइजेशन के आधार पर आपका नंबर होगा, उसी के आधार पर कटअप डिसाइड की जाएगी और स्कोर कार्ड डिसाइड किया जाएगा। जो नॉर्मलाइज, जो revised answer key के बाद जो नंबर बनेगा वो स्कोर कार्ड के आधार पर आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो ऑफिशियल प्रकार से स्कोर कार्ड इस भर्ती के लिए कब आ सकता है इसके बारे में अगर हम बात करें तो पिछली बार हमने बताया 8 अप्रैल के आसपास आपका, 8 अप्रैल को आपका रिजल्ट घोषित कर दिया गया था, जिसके तहत 1 मई को फिजिकल की डेट आ गई थी। 1 मई को फिजिकल के लिए डेट आ गई थी। तो आप पहली बात तो क्या आप <clears throat> पहली बात तो कि क्या आप स्कोर कार्ड आने के बाद ही फिजिकल की तैयारी करेंगे? ऐसा नहीं है। अगर ऐसा सोच रहे हैं तो आप गलत सोच रहे हैं। आप अगर आपका नंबर ठीक ठाक है तो फिजिकल की तैयारी करने के बाद फिजिकल की तैयारी आप शुरू कर दीजिए। स्कोर कार्ड आने के बाद ज़्यादा आप, आपको टाइम नहीं दिया जाएगा। इसलिए अगर फिजिकल की तैयारी करना है तो अभी से आप शुरू कर दीजिए फिजिकल की तैयारी और फिजिकल में जमकर लग जाइए, जिससे आप फिजिकल से बाहर ना हो सके। क्योंकि अधिकांश बच्चे फिजिकल में ही फेल हो जाते हैं। अधिकांश बच्चे रिजल्ट में, स्कोर कार्ड में आ जाते हैं, रिजल्ट उनको, रिजल्ट जब शॉर्टलिस्ट किया जाता है तो शॉर्टलिस्ट में आते हैं, शॉर्ट लिस्ट के बाद जब फिजिकल में जाते हैं तो उस लगभग आधे लड़के आउट हो जाते हैं, आधे बच्चे आउट हो जाते हैं। इसका कारण यह है कि अधिकांश लोग सोचते हैं कि जब रिजल्ट आउट हो जाएगा, रिजल्ट में आ जाएंगे तो फिजिकल की तैयारी करेंगे, जबकि ऐसा नहीं कर पाते हैं। ज़्यादा टाइम क्योंकि नहीं मिलता है ना, इसलिए ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलेगा। अतः अगर आपका ठीक ठाक अगर आपका ठीक ठाक क्वेश्चन सही है तो आप फिजिकल की तैयारी करें। इसके लिए स्कोर कार्ड की बात है तो स्कोर कार्ड को कुछ एक अंदाज के तहत बताया जा सकता है कि इसका रिजल्ट जो आंसर आंसर की revised answer key जल्द ही आ जाएगा, revised answer key, और revised answer key आने के बाद स्कोर कार्ड आपको जारी कर दिया जाएगा। आप संभावित मान सकते हैं कि ये अप्रैल के लास्ट में, अप्रैल के लास्ट, अप्रैल खत्म होते होते आपका revised answer key तो आ जाएगा। उसके बाद मिड मई में, यानी कि मई के प्रारंभ में पंद्रह मई से पहले आज आपका स्कोर कार्ड भी जारी कर दिया जाएगा। अधिकांश संभावना है कि मई के मंथ में ही आपका स्कोर कार्ड जारी कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। और किसी प्रकार की तैयारी करने के लिए dron gs research center के साथ जुड़ें और किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक पड़ा होगा, वहां से हमारे Whatsapp group को ज्वाइन कर सकते हैं। ग्रुप के माध्यम से किसी प्रकार की क्वेरी आप कर सकते हैं। Dron GS research centre के साथ बने रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।